हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों, बिल्कुल अभी अभी आप सभी लोगों के लिए ज़बरदस्त अपडेट लेकर आ चुका हूं। जी हां, AIIMS NORCET 5 का अभी अभी स्टेज वन का रिजल्ट आ चुका है। आज है 22 सितंबर और 10 मिनट पहले जो है आप लोगों का यहाँ पे रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। तो जी हाँ, AIIMS NORCET 5 भर्ती 2023। दोस्तों, AIIMS NORCET 5 nursing officer 4094 पदों पर परमानेंट भर्ती निकाली गई है। इसका एग्जाम दोस्तों 17 सितंबर को हुआ था। इसका स्टेज वन का रिजल्ट यहाँ पे आ चुका है। बिल्कुल अभी अभी यहाँ पे रिजल्ट आप लोगों का वेबसाइट पर पब्लिश कर दिया गया है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेंगे सबसे पहले रिजल्ट के बारे में, इसके बाद दोस्तों बात करेंगे मेंस एडमिट कार्ड डेट के बारे में, क्योंकि बिल्कुल ऑफिशियल जो है जानकारी आ चुकी है और बताया गया है कि मेंस का एडमिट कार्ड कब आएगा और मेंस के लिए जो है एग्जाम सिटी स्टेटस प्रेफरेंस जो है आपको कब फिल करना है, इसकी भी जानकारी दी गई है। कट ऑफ के बारे में बिल्कुल ऑफिशियल जानकारी दी गई है एंड जो आपके एम्स है और जो अदर आपके इंस्टीट्यूट है उसके प्रेफरेंस के लिए उसका भी जो है लिंक की जो डेट है दे रखी है इस पीडीएफ रिजल्ट में। तो चलिए आपको लेके चलते हैं एम्स की वेबसाइट पर, बात करेंगे सबसे पहले रिजल्ट के बारे में। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो, सबसे पहले मैं आपको अपडेट कर रहा हूं। यहाँ पे आप लोग देखिए AIIMS exams All India Institute of Medical Sciences New Delhi examination section home page पे चलिए और यहाँ पे देखिए होम पेज दोस्तों ओपन हो चुका है। दोस्तों सबसे पहले अपडेट कर रहा हूँ, यहाँ पे ऊपर भी आप लोग देख सकते हैं शो कर रहा है stage one result of the NORCET 5 held on 17 September 2023। तो दोस्तों कुछ यहाँ पे गलतियाँ हो सकती है, वैसे कोशिश करूँगा मैं आपको सारी जानकारी बिना कोई गलती के दूँ। बाकी यहाँ पे देखिए ये आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट्स वाले ऑप्शन पे आओगे तो यहाँ पे stage one result of the NORCET 5 इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप लोग जो है दो सेकंड के अंदर पीडीएफ डाउनलोड कर सकती हो। तो यहाँ पे देखिए पीडीएफ ओपन हो चुका है और यहाँ पे आप लोग देखिए अगर हम बात करते हैं टोटल तो देखोगे तो 185 पेज का यह पीडीएफ जारी किया गया है। All India Institute of Medical Sciences New Delhi examination section date यहाँ पे मेंशन है 22 सितंबर 2023। NORCET 5 का दोस्तों बहुत ही जल्द यहाँ पे रिजल्ट आ चुका है। पाँच दिनों के अंदर जो है इन्होंने रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया है। Result notification number 178 oblique 2023। यहाँ पे देखिए nursing officer recruitment common eligibility test NORCET 5 stage first, stage first जिसका एग्जाम जो है 17 सितंबर 2023 को सैटरडे को हुआ था। और आप लोग देखोगे तो यहाँ पे फ्राइडे है और आज आप लोगों का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया है और बताया गया कि NORCET 5 stage second, stage second यानी कि मेंस का जो एग्जाम होगा यह सेवन अक्टूबर 2023 को जो है होने वाला है। तो list is roll number wise, तो रोल नंबर वाइज यहाँ पे लिस्ट जारी किया गया है।
जिसमें आप लोग देखिए आपका रोल नंबर दिया गया है, आपकी कैटेगरी दी गई है, आपकी परसेंटाइल स्कोर दिया गया है। इस तरीके से आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। 185 पेज का पीडीएफ जारी किया गया है, यहाँ पे आप लोग अपना रिजल्ट देख पाएंगे। बाकी नीचे देखोगे तो फाइनल वैकेंसी की अपडेट इन्होंने कर दी है। यहाँ पे देखिए टोटल इंस्टीट्यूट की बात करते हैं तो टोटल 26 इंस्टीट्यूट है जो कि NORCET 5 के माध्यम से नर्सिंग ऑफिसर के पद भरे जाएंगे। यहाँ पे टोटल अगर हम बात करते हैं 4094 यहाँ पे वैकेंसी है। इसमें आप अगर आप लोग देखोगे तो एम्स भटिंडा में टोटल 84 वैकेंसी है एंड, एंड एम्स भोपाल में 425 वैकेंसी है, एम्स भुवनेश्वर में जो है 457 वैकेंसी है, एम्स बीबी नगर में जो है इस तरीके से वैकेंसी बहुत सारे हैं। एनआईटीआरडी में देखोगे 16 वैकेंसी है, एलएचएमसी में 16 वैकेंसी, सफदरजंग हॉस्पिटल में 0 वैकेंसी है और डॉक्टर आरईएमएल हॉस्पिटल में जो है 10 वैकेंसियां हैं। एंड सीएनसीआई कोलकाता में अगर देखोगे तो 36 वैकेंसी है और NEIGRIHMS Shillong में दोस्तों 233 वैकेंसी है और AIIPMR में दोस्तों 6 वैकेंसी है। बाकी सभी एम्स में वैकेंसी है, मैंने आपको बता रखा है। ये फाइनल वैकेंसी है, NORCET 5 के माध्यम से 4094 पदों पर भर्ती होगी। बाकी यहाँ पे देखिए परसेंटाइल स्कोर के देखिए परसेंटाइल कट ऑफ है और ये परसेंटाइल के बेस पर ही कट ऑफ यहाँ पे बनाया गया है। तो देखिए स्टेज सेकंड के लिए कट ऑफ यहाँ पे जारी किया गया है। यूआर कैटेगरी में जो है 87.10 परसेंटाइल है, ये कट ऑफ है। ईडब्ल्यूएस की जो है 50.008 परसेंटाइल है और ओबीसी के लिए 75.31 परसेंटाइल कट ऑफ गई है और एससी की जो है 74.69 परसेंटाइल कट ऑफ गई है और एसटी के लिए 70.51 परसेंटाइल कट ऑफ गई है। बाकी यहाँ पे देखिए तो NORCET 5 स्टेज फर्स्ट में जो है अलॉटेड कैंडिडेट टोटल यहाँ पे शिफ्ट 1 में 42,945 थे, शिफ्ट सेकंड में 42,947 थे, यानी कि 85,892 जो है बच्चों ने यहाँ पे कैंडिडेट जो है अलॉट हुए थे, जिसमें अपीयर हुए थे 81,675 बच्चे यहाँ पे अपीयर हुए थे। इसमें क्वालिफाई कितने हुए हैं तो 46,117 बच्चे यहाँ पे क्वालिफाई किए गए हैं। तो ये आप लोग देखोगे तो यहाँ पे जो है क्वालिफाइड एज पर स्कीम के तहत 46,117 बच्चों को क्वालिफाई किया गया है, जिसमें स्टेज सेकंड के लिए कितने बच्चों को यहाँ पे क्वालिफाई किया गया है तो 20,815 बच्चों को क्वालिफाई किया गया है। तो एज पर स्कीम के तहत क्वालिफाइड कितने बच्चे हैं तो 46,117, जिसमें स्टेज सेकंड के लिए जो है 20,815 बच्चों को जो है स्टेज सेकंड के लिए क्वालिफाई किया गया है। तो 20,800।
बच्चे स्टेज सेकंड में जो है एग्जाम सेवन अक्टूबर को देने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पे काफ़ी अच्छी से जानकारी दे दी है। देखिए सबसे पहले अपडेट कर रहा हूँ, इसलिए कुछ गलतियाँ हो सकती हैं, बाकी मैं आपको सारी जानकारी दे रहा हूँ। परसेंटाइल स्कोर के बारे में, कट ऑफ के बारे में मैंने आपको बता दी है। एंड अब यहाँ पे जैसे आप लोग आओगे नीचे तो ये फाइनल वैकेंसी के बारे में भी मैंने आपको अपडेट कर दी है, रिजल्ट के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है, यहाँ पे देख पा रहे हैं। अब हम बात करते हैं, देखिए इंपॉर्टेंट डेट क्या होगी। तो दोस्तों स्टेज सेकंड के लिए जो है city choice, exam city choice जो है आप लोग 23 सितंबर से 25 सितंबर शाम को 5 बजे तक फिल कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों स्टेज सेकंड जिसका एग्जाम 7 अक्टूबर को होगा, इसका एडमिट कार्ड जो है 4 अक्टूबर 2023 को होगा और 1 अक्टूबर को जो है आपका एग्जाम सिटी स्टेटस जारी किया जाएगा। क्लियर है। बाकी जो इंस्टीट्यूट है उसके लिए आप लोग क्या कर सकते हो, प्रेफरेंस दे सकते हो। तो प्रेफरेंस जो है आप लोग 30 सितंबर 2023 शाम को 5 बजे तक दे सकते हैं। इस तरीके से देखिए इंपॉर्टेंट डेट के बारे में मैंने आपको जानकारी दे दी है। रिजल्ट यहाँ पे आ चुका है और यहाँ पे देखिए टोटल कितने बच्चों ने यहाँ पे अपीयर हुए थे एग्जाम में, इसकी जानकारी, कितने बच्चों ने यहाँ पे फॉर्म फिल किया था इसकी जानकारी दी गई है। और यहाँ पे शिफ्ट वन में जो है ten thousand three hundred twenty one बच्चे को क्वालिफाई किया गया है शिफ्ट वन में, और शिफ्ट सेकंड में दोस्तों ten thousand four hundred ninety four बच्चों को जो है स्टेज सेकंड के लिए क्वालिफाई किया गया है। तो total twenty thousand eight hundred fifteen बच्चों को स्टेज सेकंड के लिए क्वालिफाई किया गया है। और स्टेज सेकंड के लिए जो क्वालिफाई बच्चे हैं उनका cut off, percentile cut off यहाँ पे है, इसे आप लोग जरूर देख लीजिए। बाकी इंपॉर्टेंट डेट मैंने आपको जानकारी दे ही दी है कि आप लोगों का 4 अक्टूबर को जो है एडमिट कार्ड आएगा और 1 अक्टूबर को दोस्तों आप लोगों का एग्जाम सिटी स्टेटस आ जाएगा। और 23 सितंबर से 25 सितंबर शाम को 5 बजे तक एग्जाम सिटी चॉइस आप लोग दे सकते हैं। Thank you दोस्तों, रिजल्ट आप लोग जरूर देखिए। अगर आपका सिलेक्शन हो चुका है नीचे कमेंट करो। धन्यवाद।